नमस्कार दूस्तो मेरे नामा सीस और आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है दूस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप टाटा क्लिक पर कोई भी प्रोडिक्ट आपने परचेज किया है तो आप उसको आडर को कैंसिल कैसे कर सकते हैं या फिर आडर को आपको रिटन करना है प्रोडिक्ट आ गया है डिलिवरी हो गया है तो आप कैसे कर सकते हैं पाने वाले वीडियो को पूरा आप लाश तक देखेगा इस वीडियो को दोस्तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए साथ में नौटिफिकेशन बिल्को भी आउन कर लीजिए साथ में क account बनाना और shopping करने के लिए order किसे कार चैजाता है यह पिछली वीडियो मैंने आल्रेडी बता दिया है तो आपको वो description में link मिल जाएंगी तो आप वो वीडियो भी देख सकते एं तो सबसे पहले आपको cancel करने के लिए order यहाँ पर माई अकॉंट वाले रा कॉलम पर आना है माई अकॉंट पर जैसी आप आ जाएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपने जो भी order किया है already आपका नाम अग्या आएगा जो order किया है वो यहाँपे details order किया जाएगी यहाँपे order details आजाएगी और पोट का feedback यहाँ पर option दिखाए दे रहा और यहाँ पर एक option मिल जाएगा आपको cancel item तो इस पर cancel item पर click कर देना है दोस्तों अगर आपका order जो है वो अभी delivered नहीं हुआ है तो यहाँ पर cancel item लिखके आ रहा है और अगर delivered हो जाता है आपका दोस्तों अगर delivered हो जाता है तो यहाँ पर return item का live के option आएगा लेकिन process सेम रहेगा आपको same process से ही cancel भी करना है और same process से return भी करना है तो यहाँ पर cancel item page क्लिक कर देंगे खरने के बाद दोस्तों यहाँ पर option मिल जाता है यहां पे देख सकते हैं, select region का option मिल जाता है, इस पे tap कर दिना है, tap करने के बाद दूस्तों, यहां पे 5 रीजन है, my delivery is taking too long, the product is based on our wrong, यहां पे आप पढ़ सकते हैं, यहां पे लिखा हुआ है, fourth number के है, I placed my order, twist by mistake, I change my mind, कुछ भी आप पढ़ सकते हैं, यहां पे तीसरे number पे लिखा है, I found a better deal on another website, तो कुछ भी आप पने हिसाब से कर दीजिए, मैं तो यहां पे choose कर लेता हूँ, first number वाला ही choose कर लेता हूँ, my delivery is taking too long, इस पे click कर देंगे, फिर उसके बाद यहां पे एक comment आता है, तो comment optional है, आप चाहें तो कर सकते हैं, यहां पे, ना चाहें तो ना कर यहां पर मैं sorry लिख देता हूँ, sorry, फिर उसके बाद यहां पे एक option मिल जाता है continue का, तो आपको continue पे click कर देना, जैसे आप continue पे click कर देंगे दूस्तों, तो यहां cancel order का option लिख क्र देते हैं, तो थोड़ा सा आपको wait करना पड़ेगा, और यहां पे try again का option मांग रहा है, तो तो यहां try again का option जैसे आप क्लिक कर देते हैं तो यहां पर दोस्तों देख सकते हैं कि order जो है वो cancelled हो चुका है यहां पर order confirm हुआ था यहां पर आपको message भी आ गया है cancelled order का तो यहां पर दोस्तों आप पढ़ सकते हैं कि यह order यहां पर देख सकते हैं Hasis you have cancelled order यहाँ पर order आपका cancel हो चुका है टा-टा क्लिक पर आपका order cancel हो चुगा है तो दोस्तो इस तरके से आप order जो है वो cancel कर सकते हैं दोस्तो आई होब यह वीडियो आपको पसंद जरूर आई होगी यह वीडियो पसंद आई हो तो like, share जरूर कीजेगा इस वीडियो को साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो को सबसे पहले आप नौटिपिसन बिल दबाने के बाद सभी वीडियो को देख पाएं दोस्तो थैंक्स फॉर वाचिंग मैं वीडियो जैहिंद वंदे मातरम